Haris Rauf pacer, Mohammad Abbas Afridi pacer, Naseem Shah pacer, Shaheen Shah Afridi pacer, Mohammad Amir pacer, पांच पेसर यहां पर जा रहे हैं।
पेस अटैक तो यहां पर इस टीम की ऐसी ताकत है जिसे आप कह सकते हैं कि भाई कुछ भी हो सकता है। इस टीम के अंदर एक दो नहीं बल्कि कई बड़े नाम हैं।
मोहम्मद आमिर के आते ही इस बॉलिंग अटैक में I think Pakistan dangerous बनता है because Shaheen Shah Afridi थे, नसीम शाह, हारिस राउफ, अब all said and done, but Mohammad Amir ने इंडिया के बैट्समैनों को आज नहीं पहले से परेशान।
जान आ गई।
जिस एक फैक्टर पर पाकिस्तान हमेशा से बैक करता है, हमेशा से स्ट्रांग जाता है, वो होता है उनका पेस अटैक। इस बार भी अगर आप देखेंगे कि पांच पांच पेसर्स के साथ पाकिस्तान जा रहा है। अब्बास अफरीदी हैं, हारिस रौफ हैं, नसीम शाह आपके लिए, मोहम्मद आमिर वहां पर आपके लिए, शाहीन शाह अफरीदी आपके लिए। मतलब पूरी एक जो सबसे ज्यादा स्ट्रेंथ नजर आ रही है पाकिस्तान के स्क्वाड में वो उनका पेस अटैक ही है विद the five five pacer.
वो जो विराट कोहली ने मेलबर्न में ऐसी पारी खेल दी थी, अगर आप ओवरऑल देखो उस मैच को, उस मैच को ज्यादातर पाकिस्तान ने ही डोमिनेट किया था।
बड़े नामों से शाहीन आफरीदी से शुरू कर सकते हैं, मोहम्मद आमिर इस टीम का हिस्सा है, रिटायरमेंट के बाद उन्हें खासतौर से वापस लाया गया है, और नसीम शाह इस टीम का हिस्सा है। चार अच्छे अच्छे तेज गेंदबाज इस टीम में नजर आते हैं।
मोहम्मद आमिर, शाहीन शाह अफरीदी, ये अच्छे पेसर हैं, Naseem Shah, these are all good names. अगर वेस्ट इंडीज में वाकई बॉल फंस के आती है तो ये अच्छा कर सकते हैं।
इमाद जैसा जो बॉलर है, बाय the way Imad को तेज
नवाज से तो एनी डे बेटर ही है ना।
नहीं नहीं, इमाद is dangerous boss,
वही बोल रहा हूँ।
कोई नहीं है टक्कर में, बाबर आजम ने तोड़ा विराट कोहली का रिकॉर्ड, हथियाली नंबर वन की कुर्सी। रोहित शर्मा जो सत्रह साल में नहीं कर पाए, बाबर आजम ने आठ साल में कर दिया।
पिछली बार जब 2022 का टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप हुआ था तब ये टीम फाइनल तक पहुंची। जी हाँ, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की अगर किसी भी अनप्रेडिक्टेबल साइड की बात की जाए, एक ऐसी टीम जो कि अपने दिन पर किसी भी बड़ी से बड़ी टीम को हरा सकती है, तो वो यकीनन पाकिस्तान की ही टीम है।
रोहित शर्मा जो सत्रह साल में नहीं कर पाए, बाबर आजम ने आठ साल में कर दिया। विराट कोहली के क्लब में हुए शामिल। बाबर आजम ने वर्ल्ड कप से पहले रचा इतिहास, बना ये मुकाम हासिल करने वाला पाकिस्तान का पहला बल्लेबाज। पाकिस्तान के कप्तान बाबर आजम उर्फ बॉबी ने टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप से पहले क्रिकेट के सबसे छोटे फॉर्मेट में अपने नाम बड़ा रिकॉर्ड दर्ज कर लिया।
वैसे बाबर आजम की बतौर कप्तान वापसी भी इस टीम का एक स्ट्रॉन्ग पॉइंट है, क्योंकि बाबर आजम जब वनडे वर्ल्ड कप के बाद हटाए गए थे तब पाकिस्तान टीम थोड़ी सी बिखरी बिखरी नजर आई थी। एक बार फिर बाबर आए हैं, उनका एक्सपीरियंस आईसीसी इवेंट्स के अंदर बतौर कैप्टन टीम को लीड करने का, और लास्ट टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में तो हम जानते हैं फाइनल तक जैसे तैसे पाकिस्तान पहुंची थी।
पाकिस्तानी बॉलिंग अटैक कुछ भी कर सकता है। भारतीय मीडिया की पाकिस्तानी बॉलिंग के बारे में जमकर तारीफ। भारतीय न्यूज़ एंकर Vikrant Gupta ने पाकिस्तानी बॉलिंग को सबसे खतरनाक बॉलिंग अटैक करार दे दिया। 2021 के वर्ल्ड कप में इंडिया के खिलाफ शाहीन, हारिस रऊफ और नसीम शाह ने शानदार बॉलिंग का मुजाहरा किया था, मगर अब वो बॉलिंग अटैक उससे भी ज़्यादा ख़तरनाक बन चुका है, क्योंकि इस बार ग्रीन आर्मी की बॉलिंग में चैंपियन मोहम्मद आमिर ने भी कदम रखी है। मज़ीद चलते आप लोगों के साथ भारतीय मीडिया की मुकम्मल वीडियो शेयर करते हैं।
एक वो पाकिस्तान उधर खेले आयरलैंड से, उसके बाद इंग्लैंड से खेले, छह मैचेस खेले हैं, मैचेस हुए कितने उसमें?
आयरलैंड से वो पहला मैच हारे, अगले दो मैच वो जीत जीत गए।
अब कहीं ना कहीं ना बिफोर the match, ऐसा नहीं है कि इंडिया इनविंसिबल है, पाकिस्तान हरा ही नहीं सकता इंडिया को। अब देखो वो जो विराट कोहली ने मेलबर्न में ऐसी पारी खेल दी थी, अगर आप ओवरऑल देखो उस मैच को, उस मैच को ज्यादातर पाकिस्तान ने ही डोमिनेट किया था।
तो ये भी हकीकत है कि ऑल सेड एंड डन आपने पिछली मर्तबा पाकिस्तान को हराया था, उससे पीछे पाकिस्तान ने इंडिया को हराया था। यह भी सही है कि उस दुबई वाले में पाकिस्तान सेमीफाइनल खेला, हम पहले दौर में बाहर, और पिछला ऑस्ट्रेलिया वाला world T twenty Pakistan final खेला, हम सेमीफाइनल में बाहर। इस बार पाकिस्तान इंडिया को हराएगा। तो भाई एक चीज आप 21 के बाद वो बात आ गई,
लेकिन पिछले दो बार में 21 के बाद वो बात है, हम उन्होंने हमें हराया।
बट राहुल भाई एक चीज है,
22 में जो आप कह रहे हो खुद की उस मैच में मेलबर्न वाले मुकाबले में ज्यादातर टाइम पाकिस्तान हावी था आप पे, तो उन्होंने आपको डरा तो दिया है।
हम्म
वो आप ऑन पेपर देखेंगे तो आपको बड़ी
एंड मैं आपको एक बात बताऊं,
ये देखो
कमजोर टीम दिखेगी।
मोहम्मद आमिर के आते ही इस बॉलिंग अटैक में
हराने को आपको हरा।
जान आ गई है,
आई थिंक पाकिस्तान डेंजरस बनता है, because Shaheen Shah Afridi थे, नसीम शाह, हारिस राउफ, अब all said and done, but Mohammad Amir ने इंडिया के बैट्समैनों को आज नहीं पहले से परेशान
हारिस राव।
साइकोलॉजिकल भी थोड़ा रहता है।
किया। I don't know वो स्पिन अटैक क्या करेंगे। इमाद जैसा जो बॉलर है, बाय the way Imad.
जी हाँ, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की अगर किसी भी अनप्रेडिक्टेबल साइड की बात की जाए, एक ऐसी टीम जो कि अपने दिन पर किसी भी बड़ी से बड़ी टीम को हरा सकती है, तो वो यकीनन पाकिस्तान की ही टीम है। पिछली बार जब 2022 का टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप हुआ था तब ये टीम फाइनल तक पहुंची थी, जहां पर इंग्लैंड के हाथों इसे हार मिली थी। लेकिन अब एक नए टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए वापस बाबर आजम को पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने कमान सौंपी है, क्योंकि इस बार पाकिस्तान के साथ एक चैंपियन गुरु का साथ भी आ चुका है। तो चलिए पहले नजर डालते हैं जल्दी से उन पंद्रह नामों पर जिस बार जिस पर इस बार पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड और उसके सेलेक्टर्स ने दाव खेला है। बाबर आजम है, सईम अयूब है, मोहम्मद रिजवान है, फखर जमा है, आजम खान है, उस्मान खान है, इफ्तिखार अहमद है, इमाद वसीम है, शाहीन अफरीदी हैं, शादाब खान है, मोहम्मद आमिर है, अब्बास अफरीदी हैं, नसीम शाह हैं, हारिस राउफ और अबरार अहमद। अपने आप में इस टीम को देखें तो एक अच्छी टीम यहां पर नजर आ रही है और इस टीम की कई ताकत है। और अगर आप देखें तो चाहे टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज हो, चाहे मिडिल ऑर्डर के बल्लेबाज हो, ऑलराउंडर्स की हो, फास्ट बॉलिंग की बात हो, ओवरऑल ये टीम टी ट्वेंटी के लिए एक अच्छी साइड नजर आ सकती है। प्लेइंग इलेवन तो बहुत अच्छा बनेगा, लेकिन टीम की ताकत और कमजोरी को अगर हम स्पेसिफाई करके देखें तो यहां पर तस्वीर थोड़ी थोड़ी बदलती दिखती है। तो सबसे पहले नजर डालते हैं पाकिस्तान की ताकत पर, क्योंकि ये इस टीम का सबसे ज्यादा एक्स फैक्टर रहेगा। अच्छे और टी ट्वेंटी के बड़े बल्लेबाज। जी हाँ, इस वक्त अगर पाकिस्तान टीम की ताकत की बात की जाए तो पाकिस्तान टीम में बड़े बड़े नाम हैं। इस बार मोहम्मद रिजवान और बाबर आजम पारी का आगाज नहीं करेंगे, लेकिन बाबर आजम के साथ ऐसा माना जा रहा है कि सईम अयूब जो है वो पा, पारी का आगाज कर सकते हैं। वैसे टीम के पास मोहम्मद रिजवान और फ़खर जमा का भी जो विकल्प है वो मौजूद रहेगा। अब देखते हैं कि बाबर आजम के साथ कौन पारी का आगाज करेगा, क्योंकि हाल फिलहाल में जो स्ट्रैटेजी है वो थोड़ी सी बदली हुई नजर आई है। और मिडिल ऑर्डर की अगर बात की जाए तो टीम के मिडिल ऑर्डर में जहां पर इफ्तिखार अहमद हैं, उस्मान खान जैसे खिलाड़ी हैं, ये भी आपको खेलते हुए नजर आ सकते हैं। बैटिंग ऑर्डर में आपको मोहम्मद रिजवान, फ़खर ज़मा की जो सिचुएशन है ऊपर नीचे होती हुई नजर आ सकती है। तो एक मजबूत टी ट्वेंटी के बड़े बल्लेबाज इस टीम में नजर आते हैं।
जिस एक फैक्टर पर पाकिस्तान हमेशा से बैक करता है, हमेशा से स्ट्रांग जाता है, वो होता है उनका पेस अटैक। इस बार भी अगर आप देखेंगे कि पांच पांच पेसर्स के साथ पाकिस्तान जा रहा है। अब्बास अफरीदी हैं, हारिस रौफ हैं, नसीम शाह आपके लिए, मोहम्मद आमिर वहां पर आपके लिए, शाहीन शाह अफरीदी आपके लिए, मतलब पूरी एक जो सबसे ज्यादा स्ट्रेंथ नजर आ रही है पाकिस्तान के स्क्वाड में वो उनका पेस अटैक ही है विद the five five pacers.
नहीं, Definitely Mohammad Aamir, Shaheen Shah Afridi, ये अच्छे पेसर हैं।
हाँ,
Naseem Shah, these are all good names. अगर वेस्ट इंडीज में वाकई बॉल फंस के आती है तो ये अच्छा कर सकते हैं। आ, साथ में इनके मोहम्मद अब्बास अफरीदी है, ठीक है ना।
अब्बास अफरीदी पीएसएल में काफी अच्छा किया है।
उसके बाद मतलब ये सारे बॉलर आपके अच्छे हैं और इमाद वसीम काफ़ी अच्छा कर सकता है।
हम्म
शादाब ने अभी तक हाल फिलहाल में कुछ करा नहीं, डेढ़ दो तीन साल हो गए उसको, लेकिन हो सकता है वहाँ पे जाके, क्योंकि इनकी बॉन्डिंग अच्छी है, इमाद शादाब कॉम्प्लीमेंट करते हैं एक दूसरे को, तो दोनों ऑलराउंडर उस तरीके से अच्छा कर सकते हैं।
लेकिन अगर पाकिस्तान के हम स्क्वाड का दूसरा एस्पेक्ट देखें, अभी आपने शादाब की बात की, इमाद की बात की, इन दोनों का जो पेयर है ये सेम पेयर खेल रहा था पीएसएल में आपके लिए इस्लामाबाद यूनाइटेड के लिए, यानी इस्लामाबाद यूनाइटेड इस बार पीएसएल भी जीत कर आ रही है। अब्बास अफरीदी आप यहाँ पर देख रहे हैं, उस्मान खान वंस अगेन पीएसएल से टैलेंट लेकर आ रहे हैं, तो टैलेंट को बैक करें, लेकिन उस्मान और अब्बास दोनों शायद ही प्लेइंग इलेवन में मेक इन करें, because Abbas के आगे चार पेसर सीनियर हैं, वहां पर नसीम है, शाहीन है, मोहम्मद आमिर वहां पर है, हारिस रऊफ को एक प्रेफरेंस मिलेगी या नहीं मिलेगी।
अब्बास अफरीदी गुड बॉलर। अब अगर इमाद वसीम ढंग से बॉलिंग कर ले और शादाब ढंग से बॉलिंग कर ले तो ये टीम अलग ही हो जाएगी, अलग लेवल की हो जाएगी।
हम्म
प्लस इनको इफ्तिखार अहमद से बॉलिंग करानी पड़ जाती है।
हाँ, कभी अच्छी लग रही है।
टीम जो इनकी इस टाइम पे इन्होंने चुनी हुई है, अगर ये फॉर्म में आ जाए तो this is not a bad team at all. अब सात आठ नंबर तक बैटिंग है, उसके बाद आठ नंबर पे शाहीन शाह अफरीदी भी आके हिट लगा सकता है। It all depends. Naseem Shah ने भी इनके लिए मैचेस फिनिश करे हुए।
हाँ,
तो 2017 में भाई ये सबके सब बहुत बढ़िया खेले हुए, शादाब भी इमाद भी, तो इनको वही करना पड़ेगा। मान लिया कि सात आठ साल हो गए तब से, बट अगर टीम में हो तो तुम्हें अच्छा तो करना ही पड़ेगा।
तो आपका बेहतर कर
इनकी मेन स्ट्रेंथ है बॉलिंग, तो भाई आमिर कैसा करेगा, आमिर ने कैसा करना है, शाहीन शाह अफरीदी ने कैसा करना है, साथ में नसीम शाह बड़े टाइम के बाद पीएसएल इतना अच्छा गया नहीं मेरे ख्याल नसीम का, उसने कैसा करना है।
बॉलिंग पेसर्स इनका सब मेन है। हम्म
और ये अब्बास अफरीदी, ये मुझे पर्सनली बड़ा प्यारा लगता है बॉलर, अगर इसको अगर इसको चांस मिला तो अच्छा करना चाहिए।
अब्बास पर प्यारा था सुशांत भाई, पीएसएल में भी अच्छा किया, बट अब्बास के आगे पहले ही चार और पेसर्स खड़े हुए हैं, अब्बास का प्लेइंग इलेवन में जगह बने या ना बने।
कोई नहीं है टक्कर में, बाबर आजम ने तोड़ा विराट कोहली का रिकॉर्ड, हथियाली नंबर वन की कुर्सी। रोहित शर्मा जो 17 साल में नहीं कर पाए, बाबर आजम ने 8 साल में कर दिया। विराट कोहली के क्लब में हुए शामिल। बाबर आजम ने वर्ल्ड कप से पहले रचा इतिहास, बना ये मुकाम हासिल करने वाला पाकिस्तान का पहला बल्लेबाज। पाकिस्तान के कप्तान बाबर आजम उर्फ बॉबी ने टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप से पहले क्रिकेट के सबसे छोटे फॉर्मेट में अपने नाम बड़ा रिकॉर्ड दर्ज कर लिया। बाबर ने यह कारनामा इंग्लैंड में मेजबान टीम के खिलाफ सीरीज के चौथे और आखिरी टी ट्वेंटी मैच में किया।
इस मुकाबले में 22 गेंदों पर 36 रन की पारी बाबर ने खेली, जिसमें उन्होंने 5 चौके और एक छक्का जड़ा। बाबर ने इस छोटी पारी के दरमियान टीम इंडिया के स्टार बल्लेबाज विराट कोहली को पीछे छोड़ दिया। बाबर इंग्लैंड के खिलाफ टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट में सबसे ज्यादा रन बनाने वाले बल्लेबाज बन गए हैं। लंदन के केनिंगटन ओवल में खेले गए इस मैच में बाबर ने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट में अपने 4000 रन भी पूरे कर लिए। Babar Azam T twenty international cricket में 4000 रन बनाने वाले दुनिया के दूसरे बल्लेबाज बन गए। इस लिस्ट में दबदबा कायम है king of cricket Virat Kohli का, जिन्होंने 4037 रन बनाए हैं और पहला पोजीशन हासिल किया है, जबकि बाबर 4023 रन के साथ दूसरे नंबर पर हैं। बाबर ने इंग्लैंड के खिलाफ अभी तक कुल 18 टी ट्वेंटी मैचेस खेले, जिसमें उन्होंने 660 रन बनाए।